हाई दोस्तों, बहुत-बहुत स्वागत है आप सबो का मेरे चैनल पर मेरे पिछले वीडियो में आप लोग ने Junior Associate, SBI Junior Associate के बारे में तमाम चीज़े जानी अब इस वीडियो में आप लोगों को SBI PO के बारे में तमाम चीज़े बताऊंगा कैसा होगा आपका यहाँ पर working culture कि सब departments में आपको यहाँ पर काम करने अज़े प्रोविशनरी officer पढ़ सकते हैं क्या होगी आपकी salary, क्या मिलेंगे benefits क्या facilities, उन तमाम चीज़ों को मैं अपने इस वीडियो में लिया हूँ, तो चलिए friends अब इस वीडियो को करते हो, तो आपको बहुत सारे departments में काम करने पढ़ सकते हैं अज़े प्रोविशनरी officer, प्रोविशनरी officer के साथ 2 years का प्रोविशन जुड़ा हुआ होता है unlike clerk कि वहाँ पे 6 months का प्रोविशन पीरेड, बट यहाँ पे आप लोग के लिए प्रोविशन पीरेड किसी के भी लाइफ में वहाँ पे आपको इतना exposure दिया जाएगा different branches में, different departments में कि आप लोग अपने work culture को, अपने मतलब दाइत्तों को आप अच्छे से समझ पाओ क्योंकि जब 2 साल के बाद आपकी प्रोविशन कंप्लीट होगी, या फिर जब आप रमूट हो जाओगे, managers बन जाओगे, skill 2 चले जाओगे, तो आप उन जिम्मेदारियों को अच्छे से निभापाओ, अच्छे से समझ सकोगे तभी तो निभापाओगे, तो अब इस प्रोविशन में क्या सारे डिपार्टमेंट्स हो सकते हैं, वो आप लोग को बता देता हूँ, पहला डिपार्टमेंट्स के लिए आता है, तो कोई अच्छे से प्रोविशन का भी काम किया नहीं, दिया नहीं जाएगा, बट आपको उसकी बारे में जानकारी मिलेगी, आप जान सकोगे कि क्रेडिट में किस तरह के प्रोपूजल्स आते हैं, किस तरह के काम रहते हैं, वो भी आपको देखने मिल सकता है, उस तरह से अगरि क्रेडिट जो मैंने बताया, वो भी हो गया, आपके डिपॉजिट्स का भी काम आप लोको देखना पड़ेगा, कासा हो गया, कासा डिपॉजिट्स में, आपके कासा के साथ-साथ, फिक्स डिपॉजिट्स, TDR, मतलब इस तरह के जो बैंक में आप अपने बढ़हा होगे, आपको जब सारे के काम करोगे, तो आपको कुछी से समझ में नहीं आएंगी, तो उस जगह पे आपके सीनियर्स आपको बहुत कॉपरेट करेंगे, हल्क करेंगे, समझाया करेंगे, तो इस सब चीजों से प्रोवेशन पिरिएड में आप निकलके आते हो एक मैच्योर्ड officer, ठीक है सर, समझ में आगे provision period क्या मतलब होता है, कि सब departments में काम करोगे, इसके बाद मैं बता देता हूँ, दो साल का provision है, इसके बाद मैं बता देता हूँ, अब आप लोग का basic पे क्या होगा तो सर, एक SBI PO में जो starting basic पे, वो हर बैंकों की एक होती है तो SBI PO में भी वही है, वो है सर 23,700 रुपे की, तो क्या 23,700 ही आपका basic पे होगा, नहीं सर इसमें एक benefit traditional SBI जो देती है वो क्या है सर कि आपको 4 यह सर अच्छे सुनिएगा 4 4 additional increments आपको at the time of joining आपको वो देते ही, दिया करते हैं वो क्या होते है सर, वो होते हैं आपके वो होंगी 4 increments 980 रुपे के मतलब 980 करके 4 increments add हो जाएंगे आपके उस 23,700 के basic पे में तो आपका basic पे जो joining के time में आपका बनेगा वो होगा सर 27,620 रुपे का तो यह बहुत ही बड़ा benefit है, जो unlike किसी भी और बैंकों में आपको नहीं मिलेगा देखने को यह से SBI PO में ही मिलता है पट इसके पीछे एक चोटी सी चीज़ और मैं बता देता हूँ कि यह basic पे additional जो 4 मिलते है यह bonus जब आप scale 2 के level पे जाओगे, मतलब आप managers जब बन जाया करोगे तो यह फिर equal हो जाता है बाकी सारे बैंकों के तर्स पर मतलब किसी भी और nationalized bank का या पर किसी भी बैंकों में जब basic पे scale 2 का जो कोई भी होता होगा, जो कुछ भी है वो equal होगा, मतलब वहाँ पे आप उसके आगे exceed नहीं करोगे, वो match कर जाएगा यह अलग बात थी, बट एक additional 4 increments मिलना, at the time of joining बहुत ही बड़ी benefit है तो sir, SBIPO में यह privilege पाऊगे तो basic के लावा आपको क्या और चीज़े मिलेंगी, वो अपने पिछले वीडियो में मैंने बता है वो वैसे ही calculate होंगी, आपको DA मिलने वाला है, at present 54% के range में DA है, तो वो आपको मिलेगा, पर joining के time तक वो DA बढ़के 60-66% के बीच में हो जाना चाहिए, तो आप calculate कर लो आपके DA क्या होगी, आपको मिलने वाला है उस पे HR-A, HR-A आपके city पे depend करेगा कि वो किस slab में आता है 10% maximum होता है DA, तो आप जिसरे city में जाओगे, उसे साब साब कालकुलेट कर ले ना, उसके अलावा आपको मिलने वाला है वहाँ पे क्या, आपको मिलेगा special basic pay, जो होगा 7.75% of your basic pay, उसके साथ आपको मिलने वाला है क्या सर, उसके साथ आपको मिलेगा उस पे भी TA, प्लस आपको मिलेगा transport allowance, तो ये सारी चीज़े आपको मिलेंगी आपके salary seat में as fixed things, मतलब portrait mode में, जो मैं कहता हूँ, वो आपकी चीज़े रहेंगी salary seat की बट क्या आपकी salary इतनी ही होंगी as a.p.o में या फिर benefits जो होते हैं इक कस्टमर assistant को एक clerical cater में एक junior associate को बट क्या ये तीन increments आपको as a.p.o भी मिलेंगे, नहीं सर यहाँ पे एक छोटा सा change है, यहाँ पर मतलब part J.A.V. और C.A.V. दोनों के लिए एक एक increment सी यहाँ पे assigned है, मतलब ऐज़े आप P.O. प्रोविशनरी officer से scale 1 में, तो उसे वो जो उसके तीन increments थे, मतलब वो दो पे calculate होंगे, वो एक कम हो जाएंगे, कम नहीं होते हैं, वो उस level पे ही fixation होता है, आपका salary बढ़ता है, तो आपको दो एक का ही benefit मिलेगा, वो आपको 2 साल का complete होगा, तो आप next scale promotion के लिए, मतलब जैसे मैंने बताया कि अगर junior associate आप join करते हो, तो कितने दिनों में आप scale 1 P.O. बनते हो, या T.O. बनते हो, उसी साब से जब आप scale 1 में directly join करते हो, या फिर promote होके भी T.O. बनते हो, मतलब scale 1 से scale 2, मतलब आप assistant manager से आप manager बन सकते हो by designation, तो वो होगा साड़े 3 साल के tenure में, फिर आप scale 2 से 3 बन सकते हो, धाई साल में ये भी revised हो चुका है S.B.I. में तो friends, ये थे आपके promotion की चीज़े, मतलब आप देख सकते हैं कि आप 6 सालों में, आप scale 1 से scale 3 तक पहुँच सकते हो, जो कि एक बहुत बड़ा advantage है S.B.I.P.O. में, तो ये तो थी promotion की बात, अब मैं आपको बताता हूँ sir, कि आपको alliances किस तरह के S.B.I.P.O. में बन सकते हैं, या बनेंगे, या मिलेंगे, तो पहली चीज जो सर आप लोग के लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि आप P.I.P.O. में post-it कहां रहते हो, सहसाब से कुछ alliances आपको ज़्यादे भी मिलते हैं, HR तो ज़्यादे मिलते ही हैं, बट एक चीज होता है, नौर्थीस्ट alliance, जिसे हम लोग hill या fuel alliance भी कहा करते हैं, तो वैसी सब जगहों पे, जहां पे मतलब बहुत ज़्यादे आप altitude में रहते हो, तो वहाँ पे आपकी salary आप कहीं से भी compare कर लो, आपको वहाँ ज़्यादे बनती हैं, 5000, 6000, 7000 तक का अंतर आपको आपके salary में देखने को मिलेगा, चाहिए आप clerical cadre में हो, तो वहाँ थोड़ा कम होगा, officer cadre में हो, तो थोड़ा और ज़ादे होगा, वो आपको मिलेगा ही, मिलेगा, ये North East alliance हर departments देती है, ठीक है, government के कोई भी sector में आपको मिलता है, बैंकों में भी मिलता है, पेट्रॉल का reimbursement, declaration basis पर मिलने वाला है, अगर आपके पास car है, आप car hold करते हो, और आप declaration देते हो, तो आपको जो पेट्रॉल का alliances मिलने वाला है, सर, वो होने वाला है, 55 to 65 liters, ये सर, 55 to 65 liters, जो कि कहीं से भी कम नहीं है, और अगर आपके पास two wheeler है, आप scale 1 में हो, तो आपको जो पेट्रॉल का reimbursement मिलेगा, declaration basis पर वो होगा, 45 to 55 liters, तो ये भी कहीं से भी कम नहीं है, ये एक बहुत बड़ा advantage आपको SBIPO में मिलता है, हर बैंकों में मिलता है, कहीं कम कहीं जादे, बट SBIPO में इतना ही मिलेगा, इसके अलावा सर मैं बता देता हूँ, आप लोग को जो और चीज़ें मिलेंगी, वो होगी एक आपकी newspaper allowance सर, तो newspaper allowance आप पढ़ो ने पढ़ो, आपको मिलेगा, पढ़ना तो चाहिए ही चाहिए, तो ये कितना होता है, ये in range of आपके 600 के range में, आप लोग को newspaper allowance भी मिलने वाला है सर, इसके अलावा आप लोग को मिलेगा telephone and mobile expense, ये भी एक बहुत ही अची चीज़ होती है, ये आपको मिलेगा 600 रुपीज पर मन्त के range में, तो ये newspaper हो गया, telephone हो गया, पेट्रॉल के बारे में बता ही दिया, तो एक medical allowance के बारे में बता है, तो medical allowance जो आप लोग को apart from your medical expenses, या आप बिमार पढ़ते हो, आप claims लेते हो, एक allowance के तौर पे जो आपको वार्सिक दर पे मिलता है, मतलब annually जो मिलेगा, वार्सिक दर पे annually जो मिलेगा, वो होगा सर, officers में 8,000 रुपीज पर मन्त, रहती हैं, इसके अलावा सर, आप जान लीजिए कि आपको, जब आप bank में as a PO join करते हो, और आपके transfers कहीं other states में होते हैं, या कहीं आप जाते आते हो, तो उस दर्मियान का जो expense होता है, वो आपके traveling expense हो, या फिर आपके समानों को ले जाने लाने का खर्च हो, वो भी आपको compensation on transfers भी banks दिया करते हैं, SBI भी दिया करती हैं, और काफी अच्छा देती है, इसके अलावा सर, आप जान लीजिए कि आपका जब आपको कहीं बाहर जाना पड़ेगा, stay करना पड़ेगा, तो as a professional officer, आपके designation, आपके मतलब जिस location में आपके हो, आपके population के साब से, आपका बनने वाला है एक बहुत ही अच्छा चीज़ वो होगा, आपका hotel expense, तो आकर यह hotel expense कितना होगा, अगर आप रुपते हो तो, तो सर, यह fluctuate करता है, यह amount, area 1, area 2, कैसा population है, उसे साब से, यह vary करने वाला है, सर, in range of rupees 1600 per day to 2600 per day, तो इसे बहुत अच्छे से ध्यान में रखिएगा आप, इसके अलावा, सर, मैं बता देता हूँ, newspaper 500, 2600 के बीच में था, और आपका, एक cleansing material होने वाला है, सर, पर मन्त वो होगा, आप लोग के लिए, rupees 850, यह exact में आपको बता रहा हूँ, आप चाहें तो पता भी कर सकते हैं, तो यह भी एक benefit traditional आप लोग को मिलता है, ठीक है, सर, इसके अलावा, आप लोग जान लीजे, कि जब आपको deputation पे कहीं जाने आने को मिलेगा, सर, मतलब आपको कहीं दूसरे branches में भेजा जाएगा, तो वहाँ पे भी आपको deputation allowances भी मिला करेंगे, तो यह सारी benefits में क्या-क्या आ गई, एक आगे आपका deputation से related, एक हो गया North East allowance, एक हो गया आपका cleaning material, petrol expenses, telephone and mobile expenses, medical allowance पर अनम वाला, hotel expenses, क्या कुछ बचता है सर, तो बचता है सर, एक halting expense भी आपके लिए, तो halting expense में क्या benefit होने वाला है, halting expense जो 450 रुपीज के range में था, starting clerical में वो यहाँ पे बढ़के हो जाता है सर, minimum of Rs. 800 in case of scale 1 officers in any of the areas, चाहे वो एरिया, कम population वाला भी हो, तो minimum Rs. 800 per day का आपका लाउन से start होता है, halting expenses में in SBI PO, यह maximum हो सकता है scale 1 में Rs. 1300 तक, यह exact figure मैं आपको बता रहा हूँ, तो आप इसे भी पता कर सकते हो, तो आप कुछ चीज है revise हों में, under revision है, तो revise होते रहते हैं, मैं जहाँ तक update हूँ, तो आपको मैं updated बता रहा हूँ, हो सकता है आपके join करने के time तक, चुके भी joining में time है, तो यह थोड़ा बढ़ भी सकता है, तो जैसा हो, इस अपसे आपने halting expense को भी आप जाने लिए, halting expense कब मिलता है, जब आपको दूसरे जगा भीजा जाता है, बैंकों के काम उसे, उस जगा पे आपको यह training में जाना आना पड़ता है, इसके अलावा सर, एक बहुत जरूरी चीज़ है, जो बहुत को इंदर रहता है, कि जब आपके bank में आप आते हो, और आपको मतलब रहना पड़ता है, तो obviously रहना तो पड़ेगा ही न सर, तो जब आपको रहना पड़ेगा, तो क्या आपको reimbursements मिलते हैं वहाँ पे, तो यह depend करता है सर, आपके cities पे, clerical में नहीं है, बट आपको officers में, बिल्कुल है सर, आपको मिलेगा भी, आपको आपके reimbursements जो आपके बने हुए हैं, क्या आप रूरल में हो, अर्बन में हो, सेमी अर्बन में हो, तो रुपीज 5,000, 6,000 से लेके आपको वो event 29,000 इन Mumbai टाइप से भी आपको वो पैसे reimbursement के मिलेंगी, जो कि एक बहुत ही handsome amount हो जाता है, आपके salary component में, तो यह सारी चीज़ें थी सर, benefits की जो SBI PO में, SBI दिया करती हैं अपने staffs को, इसके अलावा, बहुत सारे और benefits हैं, advances के, loans के facilities हैं, जो SBI में भी मिल्या करेंगी आपको, वो भी मैं आप लोग को बता देता हूँ, सबसे पहले एक चीज़ और आप लोग समझ लीजें, जो आप लोग के जानने के लिए हैं, कि Sir, आपको ये सारी चीज़ें, जो मैंने अभी आप बताई, ये चीज़ें, आप लोग एक्चल में, जब जॉइन करोगे, तो इसे आप ज़रू एक बार वरिफाई कर ले ना, क्योंकि मैं बार बार बता रहा हूँ, तो Sir, सबसे पहले समझ लीजें कि Home Loan, Home Loan जो है स्टाफ में, आप लोग को क्या होगा, कितना Quantum of Loan होगा, क्या Eligibility होगी, क्या Rate of Interest होगा, वो बता देता हूँ, Sir, SBI अपने Officers को Rs. 60,00,00, जो revised हो चुका है आप लोग के बैंकों के लिए, Officer Carder में, Clinical Carder में भी साइद हो चुका है, 45,00,00, रूपीज का वो Quantum पहुचा है, अब आप Confirm हो लिजेगा, ऑफिसर में वो 60,00,00, रूपीज तक Skill 1 Officers के लिए हो चुका है, तो जिन भी Officers ने अपने Home Loans को लेने के लिए सोचा है, और उनकी Service Provision Complete होने के बाद साइध वो 3 या 5 years के वो आप पता कर ले है, उसके बाद वो Eligible हो जाते हैं, अपने Salary के साब से, वो Amount कितना होगा, वो Eligibility निकालने के बाद पता चलेगी, बट वो Total Amount चो है, वो Quantum of Loan है सर, वो है आप लोग के लिए, रुपी 60 Lacks for your Housing Loan, तो सर ये तो था Benefit आप लोग का Housing Loan में Amount का, अब ये जो आपका Rate of Interest होगा सर, मैंने पिसले वीडियो में भी बतायता है, इसमें भी बतायता हूँ, ये सर बहुत ही Convenient होने वाला है, क्यों इसे भी लेते हो, तो सर, ये एक बहुत ही बड़ा Benefit एक Banker को मिलता है, इसका Tenure भी होता है, 25-30 years का, most probably 30 years का बनेगा, 360 months का बनेगा, तो ये एक बहुत बड़ा Exclusive Benefit as VIPO में आप लोग को मिलेगा, इतने Quantum of Loan के लिए, इसके अलावा बहुत लोग को सौक होता है, मतलब क् पर मिलेगी, नहीं मिलेगी, क्या बाइक मिलेंगे, नहीं मिलेंगे, कब मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, किते rate पे मिलेंगे, तो सर, बता देता हूँ, आप लोग के लिए very very good news है, ये आप लोग का loan amount भी revise हो चुका है, थोड़ी हम लोग exclusive, मतलब cars जो थोड़े हम लोग पसंद है, कोई बड़ी सी गाड़ी, for example, मैं आप लोग को बतायता हूँ, आप लोग ले लो, विटारा ब्रीजा का top model, कितने का होता है range, साह 10 लाक के range में है, तो वो आप लोग का limit होगा, SBI में, as a provisionary officer, जिसके आपकी eligibility होगी, 2 साल के onwards, मतलब 2 साल अगर आपका service complete हो जाता है, मतलब after your confirmation, that is after your confirmation of your provision period, you are going to be eligible for availing the staff benefit for your vehicle loans under four-wheeler section, तो ये आपको two-wheeler में भी मिलता है, बिटो आपको लमाउंट जो हो 10 लाक का cumulative होगा two-wheeler और four-wheeler के लिए, जो कि अभी SBI में revised हो चुका है, तो आप लोग के लिए एक बहुत अचा opportunity रहेगा, मन पसंद गाड़ी आप ल अब आप लोग को बतायता हूँ आपके OD के लिए बारे में, सर, OD के बारे में अपने पिसले वीडियो में मैंने डीडेल में बताया था कि ये कैसे होता है, OD limit क्या होती है, या मतलब ये एक personal loan के तरह, मतलब एक beneficial चीज, मतलब ऐसा नहीं होता है high rate of interest में, इसमें आपको advance मे OD limit दे दी गई, आपके account में मतलब 5 lakh रुपे दे दी गए, तो वो 5 lakh रुपे पड़े हैं अगर आप नहीं निकाल रहा हो, जुसमें से अगर आप 1 lakh रुपे निकालते हो, तो आपको सिर्फ 1 lakh रुपे ही interest देने के लिए आप applicable होगे, आप अगर 1 lakh रुपे फिर जमा कर देत हो, तो आपको फिर interest लगने बंद हो जाएंगे, वो आपके पास पड़ा रहेगा as a overdraft facility, तो ये बहुत ही बड़ा benefit है, जो अपने officers को state bank दिया करती है, सर ये आपके service completion के tenure पे मिलता है, आपको कितने साल की service हुई है, उससे आपसे bifurcations, हर bank को ने अपने staffs के लिए बनाय है, तो ये आपके provisionary officer में, जब आप SBI में join करोगे, तो ये limit मैं बतायता हूँ, ये भी revise हो चुकी है, ये in range of 10 lakhs पहुँच चुकी है, आप तो भी confirm कर लीजेगा, clerical में भी revise हो चुकी है, वो 5 to 7 lakhs पहुँच गे, साध ये भी आप confirm कर लीजेगा, बट ये actual में यही है, तो आप उसने रुपे को avail कर सकते हो, बट ये tenure जो होगा आपका sir, ये आपके service के length पे depend करेगा, अगर आपने 10 साल से उबर service कर लिये है, तो ये full limit आप consume कर सकते हो, आपको मिलेगी, अगर आपने 2 साली किया है, तो as per their record, मतब जो बनाया गया है, as per their rules, वो आपको benefit मिलेगा मतब starting from rupees 1 lakh से, लेकि 10 lakh तक बना हुआ है, 5 साल हुआ है, तो 5 lakh मतब इस तरह से आप आओगे तो आपको पता चल जाएगा, ये भी एक बहुत बड़ा benefit है, इसके लावा sir, आपको festival advance मिलता है, एक correction कर देता हूँ sir, festival advance का deduction जो है sir, वो sorry मैंने 12 months बता है था, वो 10 months है, वो 10 months मे आपके पैसे को काटेंगे, अगर आपकी वो gross salary पे मिलेगी, festival advance होता है, जो साल में आप एक बार किसी भी एक festival में अपने पसंद से आप 24 करके, अपनी gross salary को आप bank से ले सकते हो, वो आपको interest free मिलेगा वो loan, वो loan है, वो एक advance है, उससे आपको bank को चुकाना पड़ेगा, वो आप bank को चब लेते हो, तो आप उसे 10 equal installments में, next month जब आप लेगे, उसके बाद से आपके वो काटेंगे, और आप bank को उसमे रिपेक कर सकते हो, अगर आपकी gross salary बन रही है 50,000 रुपे, तो आप 50,000 रुपे as a festival advance, professional officer में ले सकते हो, without interest, तो ये एक बहुत ही बड़ा benefit आप ल अपने fix deposits पे loan लेते हो, तो उस पर भी जो rate of interest customer होगा, उससे 1% कम लगेगा, अगर वो minimum rate of interest 1% ही है customer के लिए, तो 0.5 आपको लगेगा, तो ये एक बहुत बड़ा benefit है, जो आपको मिलेगा ही मिलेगा, इसके साथ साथ सर मैं बता देता हो, LFC के लिए आप entitled हैं, आप steamer से ज salary को आप sell कर सकते हो bank को, वो आपका earn leave या pay leave, privilege leave जो भी होगा, उसे आप बेचोगे, उसके आपको salary की encasement मिल जाएगी, साथ ही साथ आपको अपने लिए और अपने dependence के लिए, वो dependence का definition आप बहुत अच्छे से join करने का पढ़ लेना, उसमें बहुत सारे clauses है, terms conditions है, समझ जा दो साल वाली scheme लेते हैं, आप तो आपको 2000 km जाने का, 2000 km आने का मिले का, ये LFC में बहुत बड़ा benefit है आप लोगों को, जो आप लोग को state bank देती है, सब bank देती है, state bank की बात करों, इसलिए state bank में जादे बोल रहा हूँ, तो friends इस तरह के बहुत सारे और benefits है, मतलब आप कह सक के range में ही है, below 7% ही है, in staff case and that is also even simple rate of interest, which is you are going to entitle, you are going to get in your staff cases, after getting your eligibility is fulfilled, तो friends इन तरह की तमाम चीज़ें आपको state bank में as a PO मिलती हैं, और आप उन चीज़ों को अवेल कर सकते हो, तो more or less अब आप लोग के अंदर ये question हो रहा होगा, क्या किर हमारी salary कहां पहुँचती है, तो sir, आपकी salary कितनी भी कम होगी, तो मेरे हिसाब से 60,000 के range में पहुचेगी as a professional officer, अगर आप package की बात करोगे, इन सारी चीज़ों की बात करोगी, तो sir, एक metro cities में आपकी salary कितनी भी कम होगी, cost to company के हिसाब से, 1 lakh के भी range में वो plus ही में रहेगी as a professional officer in state bank, अगर आप किसी rural area में रहते हो, पिशड़े जगापे रहते हो, तो भी कितनी भी कम रहेगी sir, तो वो आप लोगों को 65,000 रुपे के package के हिसाब से आप calculate कर लो, वो आपकी salary उतनी पहुचेगी ही पहुचेगी, कितने तरह के benefits मिले, कितने तरह का privilege मिला, अब आप उसके इलावा बहुत सारी चीज है sir, आपको मिलेंगी, बट जो भी importance थी, वो आपको as a SBI में आप confirm कर लेना, मैंने आपको जो भी चीज़ें बताई है sir, वो revised बताई है, इसको आप जान लो, यही आपको देखने को मिलेगा, जब आप SBI में as a PO join करोगे, तो friends, ये video SBI PO में मैंने जितनी भी चीज़ें बत ही sir, आप खुद से एक बार अपने अंदर सोचो, जो भी थोड़े negative sentiments आ रहे हैं अगर किसी के अंदर की बहुत काम workload या ऐसा कुछ होता होगा, या है अगर in fact, तो क्या आपको लगता है sir, इस बातों को सुनने के बाद, इन चीज़ों को जानने के बाद in fact, कि आपको PO का job क क्या खराब है, आप सूचें sir, कितने लोगों को इतनी चीज़े मिला करती होंगे, अगर कोई normal graduate की eligibility, state bank में as a PO रखी गई है, या किसी में भी रखी है, वो अगर कहीं और नौकरी करने चले जाएं, तो उनको क्या इतनी चीज़े मिल सकती हैं, मुझे नहीं लगता कि technical graduate, ज multinational companies में join करते हैं, उन्हें भी recession का देखने का मतलब problem मिल जाता है, की नहीं, मिल जाता है की नहीं, criticize करना किसी भी चीज़ को बहुत असान होता है sir, और रहा बात job satisfaction का तो एक कहावत है ना, कि कोई अपने job में satisfied नहीं होता है, किसी को दूसरे की job अच्छी लगती है, तो मेर इसलिए बोल रहा हूं, आप मेहनत की कमाई से कि जब भी कोई पैसे कमाते हो, आपको मिलता है, आपके equal wages, आपके satisfactory wages अब मिलते हैं, रोटी कपड़ा मकान आपकी पूरी हो जाती है, तो उसमें कोई बुराई नहीं होती है, और आपको अगर प्रोशनरी officer एक ऐसा मौका दे मितलब आप समझ लो, इतने पैसे कहीं भी और आपको नहीं मिलने वाले हैं, एक simple graduate को तो बिलकुल भी नहीं मिलेंगे, आपको अगर दो मिनेटल सोचो, bank में नौकरी नहीं हो जाए, या bank से आपको निकाल दे तो आपको इतना पैसा कमाल होगा, अगर किसी के employer आप रहते ह हो, sir, किसी दुकान में जाके देखो, कहीं स्टूर में आप देख लो, data operator या है, 10,000 रुपे, 15,000 रुपे देते हैं, call centers में तो 15,20,000 रुपे में मतलब भीज निकल जाता है, तो sir, according to me, it is a very respected job, it is a very good job, depends कि आप चीजों को कैसे देखते हो, कैसे लेते हो, बढ़ने के पास आप बढ़ने के लिए बहुत सारे रास्ते हैं आपके पास, आप में छमता है, आप आगे निकलिए, आप और भी विभाग में जा सकते हो, बट इस्टिल अगर आप पैंक में भी हो, तो आपको उसमें डरने की कोई बात नहीं है, life बहुत charming होने वाला है, बस चीजों को आ करता हूँ, अब आपको चीजें कुछ clear हुए होगे, अगर स्टिल कोई doubts है, तो आईए फिर नीचे comment section में, मैं help करने के लिए हमेशा ready हूँ, चले friends, मिलता हूँ फिर next video में, till then, bye bye, it's me, what up